को हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, वैशाख माह का पहला सोमवार है कल। वैशाख माह में आप किसी भी दिन सोमवार हो या फिर अन्य किसी भी दिन अगर शिव जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, आपकी कोई मनोकामना है या फिर किसी कार्य में आप सफलता चाहते हैं, तो फिर आप शिव जी को मना सकते हैं। आपको बहुत ही सरल सा और आसान सा उपाय करना है। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो अचानक से कोई विपत्ति आ जाती है तो आप अपने घर के आसपास जो भी शिव मंदिर है और शिव मंदिर के आसपास अगर कोई बेलपत्र का पेड़ है तो आप उसके नीचे किसी भी कंकर को शंकर मानकर एक लोटा जल समर्पित कर दें और घर आकर Shree shivay namastubhayam मंत्र का जाप करते रहें। दो से तीन घंटे में ही आपके ऊपर जो विपदा आई है, जो भी परेशानी है, वह समाप्त हो जाएगी। भगवान भोलेनाथ बहुत ही भोले भंडारी हैं, वह आपके कष्ट को तुरंत ही हर लेंगे। साथ ही में यदि आप अपनी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं, किसी परीक्षा में पास होना चाहते हैं, सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, कोई इंटरव्यू में आपको सफलता चाहिए है, तो आपको इसके लिए एक उपाय करना चाहिए। आपको उपाय क्या करना है? वैशाख माह में किसी भी दिन आप, वैसे तो पहला सोमवार है तो आप इसी सोमवार को यह उपाय कर सकते हैं। सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर शिव मंदिर जाएं। शिव मंदिर जाकर आपको क्या करना है, आपको बेलपत्र लेना है, पांच बेलपत्र लेने हैं और एक अक्षत का दाना। आपको पहले शिवलिंग पर एक अक्षत का दाना अपनी मनोकामना को बोलते हुए समर्पित करना है, अर्पित करना है शिवलिंग पर, और उस पर आपको बेलपत्र अर्पित करना है और फिर एक लोटे जल से अभिषेक करना है। और कभी भी शिव मंदिर से खाली हाथ आप वापस ना आए। जिस लोटे से, जिस कलश से आपने शंकर जी पर जल अर्पित किया है, उसमें थोड़ा सा जल शंकर जी पर चढ़ा हुआ अपने साथ घर लेकर आए और घर के मंदिर में रखें, जिससे आपके घर में सकारात्मकता बनी रहेगी और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता रहेगा और आपकी जो भी मनोकामना है वह भी अवश्य ही पूर्ण होगी। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर आप नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माता दी।